Rani Chidiya अपने बच्चों के साथ घर को लौट रही थी कि अचानक ही तेज बारिश शुरू हो जाती है। वो सब एक दरख्त के नीचे एक सुरक्षित जगह पर बैठ जाते हैं।
अरे अचानक ये तेज बारिश कहाँ से आ गई? अब हम सब घर वापस कैसे जाएंगे?
रानी, तुम घबराओ मत, हम इस जगह पर सुरक्षित हैं। जब तक बारिश रुक नहीं जाती तो हम इधर ही बैठे रहेंगे। जब बारिश रुक गई तो हम सब घर की तरफ चल देंगे। फिक्र करने की कोई बात नहीं। Rani Chidiya का पति उसे दिलासा देते हुए कहता है। और फिर बारिश रुकने के बाद वो अपनी घर की तरफ चल देते हैं। उड़ते हुए अचानक उनकी नज़र एक चिड़िया और उसकी बेटी पर पड़ती है। चिड़िया बेचारी दरख्त की टहनी के नीचे दबी हुई थी और पास खड़ी उसकी बेटी मुसलसल रोए जा रही थी।
लगता है बारिश की वजह से ये बेचारी चिड़िया इस पेड़ की शाख के नीचे दबकर मर गई है, मगर अब इस बेचारी चिड़िया की बच्ची का क्या होगा?
रानी, जो होना था वो हो गया। अब हमें इस मासूम बच्ची को अपने साथ ले जाना चाहिए। इसे यहाँ अकेला छोड़ना खतरे से खाली नहीं होगा।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हम इसे अपने साथ ले चलते हैं।
उसके बाद वो सब उस चिड़िया के बच्चे को अपने घर ले आते हैं।
बच्चों, आज से हम इस चिड़िया का नाम टुनटुनी रखते हैं और अब ये हमारे साथ ही रहेगी।
Rani Chidiya अपने बच्चों से कहती है। और यूं ही कुछ अरसा गुजर जाता है। वो तीनों बच्चे अब काफी बड़े हो चुके थे।
टुनटुनी, क्या तुम्हें पता है पापा और चिंटू दूसरे जंगल जा रहे हैं, इसीलिए मैंने उन्हें लाल फल लाने को कहा है। नहीं लाली, मैंने तो पापा से कुछ भी नहीं कहा, बस इतना कहा था कि आप जल्दी वापस आइएगा। बेटा, पता नहीं क्यों तुम्हारे पापा को गए हुए काफी देर हो चुकी है, मगर अब तक वो वापस नहीं आए। मम्मा, आप परेशान मत हो, ऊपर वाला सब अच्छा ही करेगा, पापा जल्दी वापस आ जाएंगे। हाँ मम्मा, हो सकता है पापा को कोई दूसरा काम भी आ गया हो।
दूसरी तरफ पापा चिड़िया और उसका बेटा अपने घर को वापस लौट रहे थे। वो दोनों काफी थक गए थे, इसीलिए कुछ देर आराम करने के लिए एक जगह पर बैठ जाते हैं कि अचानक ही किसी शिकारी के लगाए हुए जाल में फंस जाते हैं। पास ही दरख्त पर बैठा हुआ कबूतर ये सब देख लेता है और जल्दी से वो Rani Chidiya को बताने वहां से चला जाता है। Rani Chidiya के घर पहुंचकर कबूतर Rani Chidiya को सारी बात बता देता है। ये सब सुनकर Rani Chidiya को बहुत दुख होता है।
अब हम तुम्हारे पापा के बिना क्या करेंगे?
रानी चिड़िया रोते हुए अपने बच्चों से कहती है,
मम्मा आप परेशान मत हो, हम हैं ना आपके साथ। मम्मा हमें भी पापा और चिंटू का बहुत दुख है, मगर हम ऊपर वाले की मर्जी के आगे क्या कर सकते हैं।
और ऐसे ही रात हो जाती है। लाली और टुनटुनी तो सो गई थी, मगर रानी चिड़िया को नींद नहीं आ रही थी।
लाली के पापा, आप मुझे अकेले छोड़कर क्यों चले गए? अब मैं दोनों बच्चियों को अकेले कैसे पालूंगी?
पापा चिड़िया के जाने के बाद रानी चिड़िया के घर के हालात बहुत ख़राब हो जाते हैं। जो भी रखी हुई जमा पूंजी थी वो सब ख़त्म हो जाती है। एक दिन रानी चिड़िया अपनी बेटियों से कहती है,
देखो बेटा, तुम्हारे पापा के जाने के बाद घर में जो भी जमा था वो सारा ख़त्म हो चुका है, इसीलिए मैं बहुत परेशान हूँ और ये सोच रही हूँ कि अब हमारा गुजर बसर कैसे होगा। मम्मा अब आप ही बताएं हम क्या करेंगे?
टुनटुनी चिड़िया ये सब सुनकर अपनी माँ से कहती है,
मम्मा आप परेशान मत हो, मेरे पास एक आइडिया है। मेरी मम्मा बहुत अच्छी बिरयानी बनाया करती थी और मैं भी उनकी मदद करती थी। क्यों ना हम मम्मा के जैसी बिरयानी बनाकर पक्षियों को बेचें, इससे हमारा गुजर बसर अच्छा हो जाएगा।
रानी चिड़िया टुनटुनी की बात सुनकर बहुत खुश होती है और वो सब अगले ही दिन बिरयानी बनाने का इरादा कर लेते हैं। फिर अगले ही दिन वो दोनों बहनें जंगल में बिरयानी बेचना शुरू कर देती हैं और उनकी बिरयानी देखकर जंगल के बहुत से पक्षी उनके पास बिरयानी खाने के लिए आ जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उनकी बिरयानी बहुत मशहूर हो जाती है। तमाम पक्षी शौक से उनकी बिरयानी खाने लगते हैं।
अजय सुनते हैं, मुझे तो टुनटुनी की बिरयानी खानी है। सुना है टुनटुनी की बिरयानी में जादू है।
ठीक है ब्यूटी, आज ही मैं तुम्हें टुनटुनी की बिरयानी ला देता हूँ। बस फिर क्या था, सारे जंगल में टुनटुनी की बिरयानी की धूम मच जाती है और इसमें से इसे बहुत सी आमदनी होने लगती है, जिससे वो अपना एक शानदार होटल बना लेती। टुनटुनी चिड़िया काउंटर संभालती और लाली ग्राहकों को देखती थी। सारे ग्राहक उनकी बिरयानी की बहुत तारीफ करते थे और फिर बहुत से पैसे टुनटुनी अपनी मम्मा को देती है, जिसे देखकर रानी बहुत खुश होती है।
टुनटुनी बेटा, मुझे तुम पर फख्र है, आज तुम ना होती तो पता नहीं हमारा क्या होता। हाँ मम्मा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, टुनटुनी ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, ऐसा तो कोई अपना भी नहीं करता। नहीं नहीं, आप दोनों मुझे शर्मिंदा कर रही हैं, ये सब करना तो मेरा फर्ज था।
वो दोनों बहुत खुश थीं क्योंकि उनका कारोबार बहुत बड़ा होता जा रहा था। फिर एक दिन टुनटुनी लाली के पास आती है और लाली से कहती है,
लाली, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। ये बिरयानी लो और गरीब पक्षियों में बांट आओ। ठीक है टुनटुनी, मैं अभी जाती हूँ।
फिर लाली वो सारी बिरयानी जंगल के गरीब पक्षियों में बांट देती है।
मम्मा, आज टुनटुनी ने बहुत सी बिरयानी गरीबों में बांटने के लिए कहा। हाँ, मैंने इसीलिए कहा था क्योंकि हमने भी बुरा वक्त देखा है और जब भी आपके पास पैसा आ जाए तो अपना बुरा वक्त कभी भी नहीं भूलना चाहिए और हमेशा अपने जैसे गरीब पक्षियों की मदद करनी चाहिए। मम्मा, मैंने ठीक किया ना? हाँ टुनटुनी बेटा, तुमने बिल्कुल ठीक किया। आज के बाद हम अपने रेस्टोरेंट में गरीबों को फ्री में खाना खिलाया करेंगे।
उसके बाद वो तीनों माँ बेटी हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगते हैं।